पिराना मुवी को एक्स्लेंग दिनने जा रही हूँ तो लेका सारा पानी उस जहा पर जा रहा था जहां जोए लिक भी नफसलेटा पांचे लिए हदा को बीदा पर पिर सारी पिराना मचलिया उस आदमी को अपना शिकाल बना देती हैं और उस आदमेगा सारा मास का लेधियें को पर खौन के इलावा और कुछ भी नजब नगी इसके बाद हम दिखते हैं कि वो अर्थ को एक खातम हो गया था जहां पर उस लेक पर अब सब लोग आने लग रहे थी और सब लोग अपने चुटियां को जाने के लिए इंज्वाइ करने के लिए उस लेक पर बहुत सारे लोगा हुए थे उसी लेक पर हमें एक लड़का दि चुटिंग भी होने वाली थी और इतनी दिर में वहाँ पर मुवी का डिरेक्टर आजाता है अब क्योंगे वो इस लेक पर मुवी के शुटिंग के लिए आए थे तो इसलिए उन्हें एक ऐसा परसंट चाहिए था जो इस लेक को काफी एच्छी से जानता हो और उसे अच् चुटे बहन भाई भी थे जेक की मदर जूली साथ इन अपने ड्यूटि पर ही रहती थी इसलिए वो जेक को कहती है कि तुम टार्यक्तर को गाइड करने के लिए नहीं जाओगे बलकि तुम घर पर रोगे अपने बहन और भाई का खयाल रफने के लिए अब क्योंगे जेक उस बुड़े आद्मी की वाइफ काफी परिशान है डेप्यूटि ये भी बताता है कि उने बुड़े आदमी की बोड़तों मिल गई है लेकिन वो नहीं मिला इसलिए जूली कुछ जब बुड़े आदमी नहीं मिलता तो वो बाहर आने के लिए आगे पड़ती है लेकिन त तब उस बुड़े आत्मी की डट बॉड़ी को पोस्माटर्म के लिए भीज दिया चाता है ताकि ये बात पता चल सकी किस बुड़े आत्मी की डट आकी कोई कैसे है और उस लेक पर तो लोगों की आदाद बढ़ते ही जा रही थी और वो वहां से निकल कर लेक पर आजाता है लेक इक बार फिर सी वहां अपनी फ्रेंड से मिलता है वो लोग अभी बात कर ही रही होती है कि तबी वहां पर डाया पर आजाता है और वो जेक की फ्रेंड को भी कहता है उनके साथ शूटिंग पर चलने के लिए अपकियोंगे जेक भी उन लोगों के साथ जा रहा था, इसलिए उसकी फ्रेंड भी जाने के लिए रियार हो जाती है, दूसरी तरफ जेक के बहन भाई इदर पर अधेले थे क्योंके जेक उनके पास नहीं था, इसलिए वो अपना प्रॉमिस पूरा ना करते हुए एक चोटी दराड आ गई थी, वो लोगों जब आगे बढ़ते हैं तो उन्हें वहाँ पर एक काफी बड़ी माइन मिलती है, ऐसा लग रहा था जैसे कोई अंडर्ग्राउंड केव काफी अर्शे से बन पढ़ी हो, लेकिन उस पर्थ कोई की वज़े से अब केव में रास्ता बन गया और वहीं से वो सारे पिराना मचलियां वाहिर आएं थी, उन लोगों को वहाँ पर बहुत सारे अंडे पे दिखाई देते हैं और वो उन अंडों की तरफ आगे बढ़ते हैं, लेकिन तबी वहाँ पर पिराना मचलियां आ जाती हैं, जो नोवक के एक साथी पर अटेक कर द उस पिराना मचली को देखकर शॉक्ड रह जाती हैं, चुम्बे ये पिराना मचलियां तो आज से 20 राख साल पेले ही काई बहुत थी, और ये पिराना मचली की सबसे पहले जन रिजन थी, जो सबसे खतरनाक थी, इसका मतलब ये था कि एक एंजन फिश थी, नोवक बताता ह नहीं है कि अर्ट को एक एके आने से जो डराड बनी हैं, उसकी अंदर से उन्हें एक और लेक मीला है, और ये सारी मचलियां उस लेक में, थाउजर्थ की टादात में पाई जाते हैं, अपने शिकार की तरफ। अब क्योंकि उस लेक में ही मचलियां थाॉजर्स की तादार में पाई जाते थी इसलिए उन्हें फिलार खतम करना तो impossible था इसलिए जूल्री और डेप्यूटी सब लोगो उस लेक से बाहिर आने के लिए बोलते हैं और खतर है कि इस जगा पर खत्रा है इसे जल से जएड़ कर दिया जाए लेकिन कोई भी उनकी पात नहीं मानता और वो लोग लेक में ही रहते हैं जहां पर बहुत सारी बिराना मचलियां उन पर एक्ट कर देती हैं वो मचलियां डारेक्टर की फ्रेंड को पूरी तरह सिकाने लगती है जिससे उसकी मोद दो जाती है ये देखकर वो डारेक्टर चिलाने लगता है और सब लोग उसके हैड करने की कोशिश करती है इदर उदर बाग में लगते हैं और वहां पर उन मचलियों की दर्शित पहल जाती है और लेक में खून की इलावा और कुछ भी नजल नहीं आ रहा था जूली और लेक से लोगों को निकाल कर बोर्ट पर ला रहे थे क्योंकि दोड़ी दिर बाद वो बोर्ट वोई तरह से डूप जाएगी और वो लोग पिराना मचलियों का शिकाल बन जाएंगे और तब हल्प मांगने के लिए जेक अपनी मदर जूली को कॉल करता है और उन्हें अपनी बोर्ट की लोकेशन बता देता है जहाँ पर जूली नौवक को लेक दरवाह से निकल जाती है और जिपने भी लोग लेक में थे वो सब बाहिर आ चुके थे जिन में अकसर लोग तो मर चुके थे और जो लोग जिन्दा पिते उनके भी हाथ और पाओं को पिराना मचलियां खा चुकी थी लेकिन जेक जूली को जाने के लिए मना कर देता है वो कहता है कि मैं अपने फ्रेंड को लिए बगएर यहां से नहीं जाने वाला जिस पर जूली कहती है कि एक बार मैं इन सब लोगों को सही सलामत दोस्री बोट पर पहुंच जा दूँँ तब मैं और तुम तुमारी दोस्त को लेने जाएंगे इसलिए जूली उसके दोनब बच्चे और वो एक्ट्रस रसी की सहारी दूसरी बोट तक जा रहे थे अब उन लोगों के वेट की वज़ज़सी रसी नीचे जुख जाती है और इसी वज़ज़सी रसी पर सिफ एक्ट्रस का कंट्रोल खताम हो जाता है और वो पानी में जाकर गिरती है जहां पर सारी मचलिया उसे अपने शिकार बना कर उस पर तूट परती है और उसे मार डालती है जहां पर वो प्यारा मचलिया उसके खुन को स्मेल करते हैं खुन को फॉलो करते हुए उस तप पहुँच जाती है और अब जेक को मुगा मिल जाता है अपनी फ्रेंड की जान मत जानने का इसलिए वो एक रसी बानता है और अपनी फ्रेंड की पास आ रहा होता है फिर वो एक फ्लेयर लाइट से आग लगा कर वहाँ पर भैंकता है और थोड़ी दिर बाद वहाँ पर काफी बड़ा ब्लास्ट होने वाला था और तभी उन लोगों के पास बहुत सारे पिराना मचलिया भी आ गई थी जेक और उसकी फ्रेंड साही सलामत उस बोड़ दक पहुत जाते हैं जहां पर जूली को नोवक उन्हें लेकर खुश हो जाते हैं तभी जूली के पास उस एनिमल एक्सपर्ट की कॉल आती है जो कहते हैं कि मैं आपको पिराना मचलियों के बारे में कुछ इंफॉर्मिशन देना चाहता हूं वो बताते हैं कि जो पिराना मचली आप मेरे पास लेकर आए थे और जिन पिराना मचलियों को अभी आपने ब्लास्ट में मारा है वो सारे दो पिराना मचलियों के बच्चे हैं ये बात सुनकर जूलियो नुवक काफी हैरान रह जाते हैं क्योंकि अगर पिराना मचलियों के लिए छोटे से बच्चे अगर इतने खतरनाक हैं तो फिर बड़ी पिराना मचलियों के इतने खतरनाक होंगे पुलीजी के साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड़ो जाती है थेंक्यू फुल्वाइब